नमस्कार मैं हूँ अधिती अधिकार बगी चाख गार्डन ये सुन्दे ही आपके मन में क्या ख्याला थे बड़ा मैदान, खिल-खिलाते पेड, खूबसूरत लहराते फूल चिडियों का चैचाना और जूलों पर खेलते पच्चे यकीनन यहीं सब आपके मन में आता होगा लेकिन क्या आपने कभी मौट से भरा बगीचा देखा है? क्या आपने जहरीले बगीचे के बारे में सुना है? क्या आपने ऐसे बगीचे के बारे में सुना है फ्रिश एर के लिए पहुचते हैं पर कहते हैं इस बगीची में सास लेने से भी हो सकती हैं हम बात करें युनाइटिट किंग्डम के नौदमर लांड में सित दा आलन्विक पॉईजन गार्डन की आश्यरी की बात ये है कि ये गार्डन इंग्लाइंड के सबसे सुन्दर आकर्शनों में से एक है यहां के मैनिक्योर किये गए टॉप यार, रंग बिरंग पॉधे, खुश्पुदार गुलाब तथा केस्केडिंग फुवारे लोगों को अपने तरफ आकर शित करते हैं आलन्विक गार्डन की सीमा में काले लोहे के दरवाजे पर साफ साफ लिखा है कि फूलों को रुख कर सूंगना तथा तोड़ना मना है साथी दीन जिस साइन के साथ लिखा है इस प्लांट्स कें किल यानि कि इन पौदों से हो सकती है मौर लोग इस बगीचे में हमीशा गार्ड लेकर जाते हैं अगर कोई गलती से अकीले बगीचे में चला गया तो जिन्दा लौट कर वापस नहीं आ पाता ये बगीचे अब जहर गार्डन के नाम से मशूर है वैसे तो ये आलन्विक कैसल काफ़े पुराना गार्डन है लेकिन 1997 में इसकी रीडेवलप्मेंट जहरीले गार्डन के रूप में नौधंबरलांड की रानी जेन परसी ने की थी जेन परसी बाकी आम बगीचे से कुछ अलग बनाना चाहती थी ये बस एक जहरीला बगीचा ही नहीं है बलकि इसका प्रयोग बच्चों के ड्रग एड़ुकेशन में भी होता है जिसके लिए गार्डन में कैनमबिस वा कोक्रीड की खेती की जाती है ये बच्चों को educate करने का एक ऐसा तरीका है जिससे वो educate भी हो जाए और उन्हें पता भी ना चले जेन परसी ने कुछ बातों को ध्यान में रखते हुए इस garden का निर्मान किया था उनका कहना है मैंने सोचा एक यही तरीका है जो बच्चों के दिल्चस्पी बनाए रखेगा बच्चों को इस बात से फरक नहीं पड़ता कि आस्प्रिंट पेड की चाल से निकलती है उनको फरक पड़ता है तो इस बात से कैसे एक पोधा आपकी जान ले सकता है और कैसे एक पेशन की मौध होती है और मनने से पहले कैसे फील होता है इस गार्डन में सोब प्रकार के जहरीले पोधे मौझूद है जिनमें इसे कुछ रानी की पसंदीदा है जैसे ब्रुक मांसिया और लाबनना हाला कि गार्डन में हर जगा फूलों को रुक कर ना सुमने की तथा ना तोड़ने की चेतावनी लगाई गई है लेकिन फिर भी पोधों से टॉक्सिक फ्यूंस निकलने की वज़ा से लोग वहां अकसर पिहोश हो चाते है आपको बता दें ये बगीचे 14 एकर में फैला हुआ है बगीचे में करीब 700 जहरीले पोधे हैं और इस बगीचे में अब तक 100 से जादा लोगों की रहस्य में तरीके से मौत हो चुकी ऐसा कहा जाता है कि एक समय शाही दुश्मनों को हराने के लिए इन जहरीले फूलों का इस्तमाल किया जाता था आप इस पोईजन गार्डन में जाना पसंद करेंगे या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताएं